भाग्य अगर साथ ना दे रहा हो तो कौन से ऐसे ज़बरदस्त उपाय करने से किस्मत चमकेगी चाँद जैसी, जानेंगे हम इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी ज़िंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, मन ठा बन जाए ज़बरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशा लोगों? आज का जो वीडियो बनाया है, जितने भी लोग हो, देखो भाई, अगर चंद्रमा हमारे पत्री में नेगेटिव है, अगर चंद्रमा कहीं ना कहीं शनि के साथ है, राहु के साथ है, केतु के साथ है, मंगल के साथ है, तो एक इंसान के लाइफ में ज़ाहिर सी बात है प्रॉब्लम्स आएगी। बच्चों से अगर शुरुआत करें तो कहीं ना कहीं उनका कंसंट्रेशन बनेगा नहीं। मैथ्स में देखोगे, मेरा भी, मैं सबसे बड़ा उदाहरण तो अपना ही दे देती हूँ, मैथ्स में कंपार्टमेंट आई थी <laughs> है कि नहीं? ऐसे रट्टे मारने में नंबर वन होते हैं, लेकिन जहाँ पर वो कहते हैं ना, वो गणित की बात आ जाती है तो वहाँ पर फेल हो जाते हैं। एक जगह बैठेंगे तो दिमाग इधर भी जाएगा, उधर भी जाएगा, उधर भी जाएगा, ऐसे करके, समझे मेरी बात को? वैसे भी जो लोग काम भी कर रहे हैं उनका कंसंट्रेशन अगर देखोगे तो कंसंट्रेशन हो ही नहीं पाता। ऐसे जिनका चंद्रमा कहीं ना कहीं वीक होगा, दिखावे के चक्कर में वो अपने को एक टाइम पे बर्बाद कर लेंगे। सही डिसीजंस ना लेने की वजह से एक टाइम पे रोड पे आ जाएँगे। उनके जो पार्टनर होंगे, उनके चाहे वो बिजनेस पार्टनर हो, रिलेशनशिप के पार्टनर हो, अगर वो शनि के साथ है, राहु के साथ है और एस्पेक्ट अगर केतु के साथ है या इनकी कंजंक्शन है, तो लिख के ले लो। कहीं ना कहीं कहते हैं ना, आप कितने भी अच्छे बन जाओ, कितना भी लोगों के लिए अच्छा कर दो, आपको धोखा मिलेगा। कहते हैं ना, कईयों के नमक में जस नहीं होता, ऐसे कि यार मैंने तो उसके साथ इतना, मतलब कहते हैं ना, जिसके साथ अच्छाई करोगे वो आपको पटकी दे देगा। ये मेरे साथ भी होता है, सीधी बात है। मून राहु के साथ है, एस्पेक्ट केतु आपको पता ही है, मंगल के साथ है, तो कहीं ना कहीं जिसके साथ आप अच्छा करोगे वो वहाँ से कहीं ना कहीं कहते हैं ना, अपनी जान भी हथेली पे रख के आ जाओगे, बंदा उसको भी लात मार के चला जाएगा। क्या करे, कंजंक्शन है भाई, सीधी सी बात है। तो अगर ये सारी चीजें हो रही हैं, अगर एक टाइम पे पाई पाई को कहते हैं ना तरस गए हो, अगर एक टाइम पे ऐसी स्थिति आ गई है कि बर्बादी के टुवर्ड्स जा रहे हो, तो जो जो उपाय बता रही हूँ, जितनी मदर्स भी हैं जिनके बच्चों का कंसंट्रेशन नहीं बन पा रहा, जिन लड़कियों का भी विवाह में धोखेधड़ियां बहुत ज्यादा हो रही हैं, प्रॉब्लम्स आ रही हैं, विवाह इतने सारे होते होते टूट गए हैं, तो जो जो चीजें बता रही हूँ, बजाय धोखे खाने के बार बार जो जो चीज बताने बता रही हूँ आज, उसको करना शुरू कर दो।
पहली चीज तो जिन लोगों की भी जॉब में है ना, जॉब में प्रॉब्लम आ रही है, बिजनेस में प्रॉब्लम आ रही है बहुत ज्यादा, और पता है भैया अगर नाड़ी ज्योतिष के हिसाब से देखा जाए छह आठ बारह पांच आठ बारह का कॉम्बिनेशन है, और अगर टू वन सिक्स एट का कॉम्बिनेशन है, डिप्रेशन का कॉम्बिनेशन है, फिर तो क्या ही बोले। एक टाइम पे बंदा उसको ऐसे ऐसे ख्याल आते हैं कि वो अपना कहते हैं ना कि भाई बस अब मेरे को लाइफ कहते हैं ना मेरे से हो नहीं पा रही, तो ये हारने वाली बात नहीं, क्योंकि जो हार गया डर के आगे जीत है पाशा लोगों, क्या समझे मेरी बात को। हम इसको कहते हैं ना माइन्यूटली ठीक करेंगे, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं। पहली चीज तो जिनका भी चंद्रमा राहु के साथ है, केतु के साथ है, कितने लोगों के पास उनकी पत्री नहीं होती, कोई घबराने वाली बात नहीं। आपको पता चल जाएगा मेरा मन भटकता है, मेरे को डिप्रेशन सा हो रहा है, है ना, मैं किसी चीज पे कंसंट्रेट नहीं कर पाता, या कुछ कुछ ऐसे आपको सिम्टम पता चल जाएंगे। भाग्य साथ नहीं दे रहा, भाग्य का कारक कौन है भैया? चंद्रमा है। तो अगर आपको लगता है कि यार एंड मोमेंट पे मेरा भाग्य साथ नहीं दे पा रहा, कुछ तो गड़बड़ होगा, सीधी बात। क्या करोगे? पहली चीज तो जब चंद्र ग्रहण लगता है, एक बहुत जबरदस्त सी चीज बता रही हूं, दस जो नारियल होते हैं पूजा वाले और थोड़े साबुत बादाम, इसको प्रवाहित जरूर किया करो। कब करोगे? चंद्र ग्रहण वाले दिन। इस चीज का ध्यान रखना, जब भी चंद्र ग्रहण आए ये आपने चीज करनी करनी जरूर है, ये पहली चीज। दूसरी चीज 43 डेज तक जो काली इंक होती है, है ना, कोई भी पेंट ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, 43 डेज तक जो माए भी है, बच्चे का ध्यान इधर उधर इधर उधर जाता रहता, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा, अच्छा नशे में भी पड़ जाते हैं जो लोग बोलते हैं जी है ना पार्टनर ये वो ऐसे ऐसे करके, या खुद भी इस चीज से निकलना चाहते हैं लेकिन कहीं ना कहीं कहते हैं ना, और क्या होता है ना भाई, चंद्रमा केतु के साथ राहु के साथ है, आप डिटैचमेंट के टुवर्ड्स जाओगे, आप लोगों लोगों के साथ आपका ऐसा एक्सपीरियंस होएगा कि आप डिटैच होते चले जाओगे और डिटैचमेंट का सहारा ढूंढने के लिए आप नशे में पड़ जाओगे, सीधी बात है। बहुत एग्जाम्पल्स देखे पाशा लोगों। तो अब क्या करोगे, काली स्याही जो होती है, काली स्याही को 43 डेज तक बहते जल में प्रवाहित करना शुरू कर दो, बच्चे से करा दो। अगर आपको पता है कि खुद भी इतनी पटकी खा रहे हो, क्या घबराने वाली क्या बात है, आप इसको 43 डेज तक प्रवाहित करना शुरू कर दो। एक और चीज जबरदस्त सी बता देती है आपको पाशा लोगों, क्या याद रखोगे, जिन लोगों के फंस जाते पैसे, क्योंकि चंद्रमा एक टाइम पे ऐसे आ जाता है कि भाई आपको इतनी मेंटली तोड़ेगा कि आपका हर चीज बिका देगा, आपके पैसे जिस पे ट्रस्ट करोगे वही आपके पैसे मार जाएगा। तो हम तो कोशिश, ये हैप्पी है, हैप्पी इधर आओ जो ना <laughs> है कि नहीं, उधर है, सुबह सुबह उठ गया लक वाला है कि नहीं, अभी पांच बजे।
चलो, कोई बात नहीं। अब एक चीज़ बता देती हूँ, आपने क्या करना है, स्टील की कटोरी ले लो। स्टील 43 डेज़ तक करना बड़ा ज़बरदस्त। जिन लोगों के पैसे मर गए हैं, जिनका काम साथ नहीं दे रहा मतलब काम नहीं हो रहा 99 पे चीज़ें अटक जाती, कट जाती, चंद्रमा शनि की वजह, शनि भी, शनि जब एस्पेक्ट होगा, अगर दोनों नेगेटिव है, जैसे चंद्रमा होगा वैसे शनि होगा, ये हमेशा याद रखना। तो अगर ये सारी चीजें आ रही है, बड़ी जबरदस्त महा उपाय बताती हूँ, क्या याद रखोगे जिंदगी भर तक मेरे को। लेकिन इन पाखंड के चक्करों में मत पड़ना। ये पूजा करानी पड़ेगी, 89,000 पूजा, 69,000 गुरु चंडाल पूजा, चंद्रमा पूजा, दिस पूजा, दैट पूजा। आपको पता ही है कितने एग्जाम्पल्स दिखाऊं। आप भी उधर बैठे, मैं भी इधर बैठी, चैलेंज मार के बोल रही हूं, इनके अकाउंट में पैसे डिपॉजिट करो, कोई बात बनाकर तो दिखा दो। ये हो जाएगा, तुम बर्बाद हो जाओगे, बच्चे दूर हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, बस इनके ड्रामे शुरू हो जाते हैं। ड्रामे हैं क्या, आपको समझ नहीं आती क्या एक्टिंग स्किल? आप भी किसी पे भी फोन पे पैसे डिपॉजिट कर काय को कंसल्टेशन, पांच मिनट की कंसल्टेशन होती कैसे? आज तक मुझे ये बात नहीं समझ आई यार। मैं तीस मिनट का टाइम देती हूँ, फिर भी फोर्टी फाइव मिनट्स लग जाता है, फोर्टी मिनट्स लग जाता है। ले कमाल है। कल का कमेंट देख लो, है कि पांच मिनट की कंसल्टेशन में सिर्फ बता रहे जी दोष है, दोष है। बच जाओ पाशा लोगों, कब बचोगे, कब समझोगे है सीधी बात। चलो अब बताती हूँ। स्टील की कटोरी में, स्टील की कटोरी ले लो, उसके अंदर बड़े ध्यान से सुनना, अनार का जो वो होता है, क्या होता है, अनार का जो छिलका होता है, उसको 84 पीसेस में कट कर दो। आपने वो दाने यूज नहीं करने, दाने को साइड में रख दो। 84 करोगे, काट दोगे, उसके अंदर रख दो, उसके अंदर दूध भर दो और अपने सिरहाने रख दो। अब इसको अगले दिन जाकर मंदिर में जो पीपल का पेड़ या जो भी धर्मस्थान के पास में पीपल का पेड़ है, वैसे तो जो मंदिर के अंदर पीपल का पेड़ होता है वहां पर रख के आ जाओ 43 डेज तक। फिर अगले दिन करना है, फिर ये करना है, फिर अगले दिन मंडे से, कल है मंडे करो। आज इसलिए तो ये वीडियो बनाई है कि कर लो मेरे पाशा लोगों, फंसा हुआ पैसा काम नहीं बन पा रहा, बार बार झटके आ रहे, करो 43 डेज तक करो। और जितने मेरे बाहर के पाशा लोग हैं, अगर 40 उधर पीपल का पेड़ आपको वैसे तो है, वो एक प्लांट फाइकस फिकस रेलिकोसा ऐसा करके कुछ है यार, पता नहीं मेरे को नाम ही नहीं याद आता, वो तो आपको मिल जाएगा प्लांट, वहां से है पीपल का पेड़, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, पानी के आसपास कहीं गड्ढा खोद के गाड़ते जाओ 43 डेज तक। देखो जिसका जो तरीका है मैं वैसे ही बताऊंगी ना, है ना। बाकी अगर जो चीज ये नहीं कर सकते फिर दूसरे उपाय करो, क्या कहें। एक और चीज बता देती हूँ, जिनका भी चंद्रमा अगर कहते ना नेगेटिव है, है कि नहीं, शनि, कहीं ना कहीं नेगेटिव है। अगर मंगल मंगल के साथ है, तब भी कहीं ना कहीं झगड़े कलेश की स्थिति घर पे भी बनाएगा, सीधी बात है। आप एक टाइम पे कहते हैं ना, एक टाइम पे आपको लगेगा इस इंसान से अच्छा इंसान कोई नहीं, है ना? जिनका चंद्रमा नेगेटिव होगा या मंगल केतु के साथ होगा, राहु के साथ होगा, एक टाइम पे ऐसे लगेगा इस इंसान से अच्छा इंसान कोई नहीं। हँसी इसलिए आ रही, मेरा भाई मुझे कल कह रहा था आप आजकल अच्छाई की पुतली नहीं बन रहे। <laughs> ऐसे तो एक टाइम पे कहते ना, कुछ दिन तो इतने अच्छे के यार क्या बात है, क्या बंदा है या क्या बंदी है, है कि नहीं? लेकिन एक टाइम पे ऐसे जैसे काटने को दौड़ते, ये नेचर है, ये नेचर बन जाती है, है कि नहीं? हालाँकि मैं ऐसे अच्छाई की पुतली <laughs> समझे तो अच्छाई का पुतला एक इंसान एक टाइम पे बनता है, लेकिन जब खराबी पे आता है तो ऐसा राक्षस बनता है कि जिसकी कोई हद बात नहीं। अब आप क्या करोगे? अब सबसे पहली चीज तो आपको मैंने पहले भी बताया था, तांबे के अंदर, तांबे के लोटे के अंदर हर मंगलवार हनुमान जी के मंदिर में आपने क्या रखना है, तांबे के लोटे में चावल भर के उसको, तांबे के लोटे को लाल पेंट करके उसको आपने उधर रख के आना है, है ना? आप देखोगे आपकी मैरिड लाइफ भी इतनी जबरदस्त होती चली जाएगी पाशा लोगों। और एक चीज बताती हूँ, देखो कुत्ते और कौए की सेवा, जितना कुत्ता जी कौआ जी की जितनी सेवा कर सको उनको ना, उनको चावल खिलाओ, चीनी डाल के, दूध डाल के, देखो तो सही आपका चाहे वो कोई भी ग्रह हो, जो भी ग्रह हो, कैसे सुधरते चले जाएँगे। उस दिन भी, कल भी कमेंट दिखाया था, कुत्ता पालोगे तो ये हो जाए, अरे कुत्ते की सेवा करके तो देखो ना, जिंदगी चमक गई तो कहते हैं कि बीमार हो जाओगे, मर जाओगे। ले कमाल है, ऐसे लोग कैसे से बंदे हैं और आपको शक्ल देखकर समझ नहीं आती, क्यों नहीं समझ पाते आप पाशा लोगों, क्यों डर जाते हो? ये डरने की चीज है क्या? मेरे, मैं फिर बोलूंगी, मेरी पत्री में क्या चीज नहीं है, आप सोच नहीं सकते। इन लोगों को दिखा दूं ये तो मेरे को जीते जीते मार दे, अरे तुम्हारा यह है, तुम्हारा वो है, करा ना पाशा लोगों। बहुत मेहनत कर, मेहनत भी बहुत करना पड़ता है, लेकिन मेहनत के बाद फल मिलता है पाशा लोगों। घबराओ मत, बिल्कुल घबराओ मत, है कि नहीं? ठीक है, बाकी वास्तु की क्लासेस, टैरो रीडिंग की क्लासेस, रजिस्ट्रेशन ऑन है, फिफ्टीन फेब को मैग्नीफाइड हीलिंग है। अपने चक्रास को हील करो, पास्ट लाइफ को हील करो, देखो कमाल, फिर पास्ट लाइफ के बंधन को तोड़ दो पाशा लोगों, जैसे वो कट होता चला जाएगा हमारी लाइफ इतनी मिरेक्युलस हो जाएगी। एक बार मेरे पास कहते हैं ट्रस्ट करके देखो तो सही पाशा लोगों। और जिनको कंसल्टेशन चाहिए व्हाट्सअप कर देना, मैं कॉल नहीं उठा पाती, अभी असिस्टेंट नहीं है, बहुत जल्दी एक आ जाएगा, है ना। अभी तो लॉकडाउन वगैरह भी था, थोड़ा डर भी लगता है कि नहीं किसी को घर पे, यहाँ पर तो हमारी सोसाइटी दो महीने पहले खुली है तो क्या ही बोले।
ऐसे करके, ठीक है? चैनल को सब्सक्राइब करो, दिल मत तोड़ो, मेरा दिल मत तोड़ो। यार तोड़ ही देते हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, लाइक लाइक लाइक। आप मुझे लाइक करोगे, यूनिवर्स आपको लाइक करेगा, हर बंदा आपको लाइक करेगा, हर बंदा आपको लाइक करेगा, समझे? लाइक करो, है कि नहीं? अच्छा दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब करो पाशा लोगों, उसमें बहुत ज़बरदस्त चीज़ें बता रही हूँ आजकल मैं। एक एक दो दो पाए, कल तो हुआ नहीं क्योंकि बैक टू बैक कंसल्टेशन थी, सीधी सी बात है। आज भी बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें बताऊँगी, बस देखते जाओ, उसको सब्सक्राइब करो, लिंक कर दूँगी, ठीक है? शेयर करो, शेयर से करो, सबकी ज़िंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार। पाखंड के दुकानों से दूर रहना।